स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत लाखों करोड़ों रुपए सरकार खर्च कर रही है, लेकिन उसका कितना ज़्यादा उपयोग हो रहा है, ये तस्वीरें आपको हम दिखाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आप तस्वीर देखिए कि यहाँ पर एक चश्मा बना हुआ है जिसमें लिखा है स्वच्छ भारत। तो ये स्वच्छ भारत की तस्वीर आपको हम हकीकत दिखाएंगे ज़मीन पे पहुंच के। तो आप ये देख सकते हैं कि सामुदायिक शौचालय है, ये ग्राम पंचायत सराय बिलहरी विकासखंड सिद्धौर जनपद barabanki का है। और यहाँ पे आप देखिए कि जो सचिव हैं, यानी जो ग्राम विकास अधिकारी हैं, ग्राम पंचायत सचिव हैं, वो पुष्पेंद्र हैं। और जो पुष्पेंद्र की कार्यशैली है वो सभी जानते हैं कि पूरी तरीके से लापरवाही करते हैं और भ्रष्टाचार में संलिप्त रहते हैं। आज ये उन्हीं की ग्राम पंचायत की आ, का सामुदायिक शौचालय है। हम आपको सामुदायिक शौचालय की स्थिति दिखाते हैं। अभी एक हमने ग्राम पंचायत में खबर कवरेज किया जिसमें आपको दिखाया कि वहाँ पर एक गलत कार्य हो रहा था एक महिला के साथ में, यानी उसकी केयरटेकर की नौकरी छीनी जा रही थी। खैर उसे तो संबंधित अधिकारियों ने न्याय दे दिया है। और हम अब स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत जो तस्वीरें हैं वो अब दिखाने की कोशिश करते हैं। तो ये देखिए, अभी तक बहुत से जो सामुदायिक शौचालय हैं वो बंद चल रहे थे, लेकिन ये खोला गया है, खुला पड़ा हुआ है, यहाँ पे कोई नहीं है। ये आप देखिए कि ये महिला वाला है। मैं कैमरा पर्सन से कहूँगा कि वो थोड़ा सा आगे आएँ और तस्वीरें दिखाने की कोशिश करें कि किस प्रकार से हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये सामुदायिक शौचालय है और इसमें कितनी ज़्यादा गंदगी है ये आप देखिए। यहाँ पे देखिए जो साफ़ सफाई है वो भी विशेष नहीं है। और सबसे अहम चीज़ इधर आप देखिए, मैं कैमरा पर्सन से कहूँगा कि वो इधर दिखाएं कि जो ये हैंड वॉश करने के लिए जो एक पंप लगाया गया है ये भी बेकार है। थोड़ा नज़दीक से दिखाएं तो फुल फ्रेम में आएगा। तो ये आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से टूट गया है। और नीचे देखिए पाइप जो है यहाँ पे ये पड़ा हुआ है और इसमें ना तो पानी आ रहा है ना कुछ ना कुछ, और गंदगी आप देख सकते हैं। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरी तरीके से गंदगी है। और इधर आप देखिए कि एक स्टोर रूम है, इसमें ताला लगा हुआ है। अब इस स्टोर रूम में क्या रखा हुआ है वो तो अलग की बात है। और यहाँ पे हम और भी तस्वीर दिखाने की कोशिश करते हैं कि हाँ ये पल्ला तो चला। ये देखिए इसमें आप देख सकते हैं कि शायद दारू वारू भी पिया जाता है, क्योंकि जब कोई है नहीं तो दारू पिया ही जाएगा। ए वन की एक पाउच पड़ी हुई है। तो ये आप तस्वीरें देख सकते हैं। इसके अलावा हम अब दूसरे दरवाजे से चलते हैं इधर होते हुए और देखते हैं कि यहाँ पर आ, कैसी तस्वीरें हैं और कैसा यहाँ पे गड्ढा बनाया गया है। तो ये आप गड्ढा देख सकते हैं कि पूरी तरीके से खंडहर में तब्दील हो चुका है और बहुत ज़्यादा बदबू भी आ रही है। इसलिए हम थोड़ा सा चलते हैं दूसरी तरफ और यहाँ की जो तस्वीर है वो आपको हम दिखाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो तस्वीरें हैं, जो ग्राउंड रिपोर्ट है, वो आपको हम लगातार दिखाते चले आ रहे हैं। और आप देखिए कि यहाँ पे एक बोर्ड भी लगा हुआ है जिसमें ये चीज़ दिखाया जा रहा है कि जो सराय बिलहरी है वहाँ योगी आदित्यनाथ के बारे में लिखा गया और एक आ, मौके के विधायक और जो सांसद थे वो यहाँ पे शायद फीता उता काटने आए थे। लेकिन ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से खंडहर में तब्दील हो गई हैं।
और जो रख रखाव के लिए पैसा आता है वो भी शायद इसमें उपयोग में नहीं लिया जाता है। केयर टेकर तो यहाँ पे मौजूद नहीं है जो यहाँ केयर टेकर की नौकरी करती हैं। खैर जो समूह की महिलाएं हैं, आप देखिए यहाँ पे जो बल्ब है अभी तक एक भी बल्ब नहीं मिला। हम फिर अंदर जाते हैं और कैमरा पर्सन से कहते हैं कि थोड़ा सा हमारे नज़दीक आएँ और फिर इधर थोड़ा सा साफ़ सुथरा जो है, जो साफ़ सफाई है उसके बारे में आप दिखाइए। और ये तस्वीरें पूरी तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो यहाँ पे टॉयलेट करने वाला है वो देखिए चितर बितर हो चुका है, बेकार पड़ा हुआ, टूटा फूटा पड़ा हुआ, गंदगी का अंबार लगा हुआ है। ये आप देखिए कि यहाँ पर आ, कुछ विशेष नहीं है। और ये देखिए ये बाथरूम है जो ताला जड़ा हुआ है। इसके अलावा फिर हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको कि देखिए ये हैंड वॉश करने के लिए जो ये लगाया गया है ये भी चल नहीं रहा है। तो ये जो तस्वीरें हैं ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो बल्ब हैं विद्युत के वो भी नहीं हैं। तो इस तरीके की जो तस्वीरें हैं आपके सामने हम लाने का काम कर रहे हैं और ग्राउंड रिपोर्ट दिखा रहे हैं। तो ये जो तस्वीरें आप देख रहे थे विकासखंड सिद्धौर की ग्राम पंचायत सराय बिलहरी की है, जिसमें आप साफ तौर पे देख सकते हैं। बेटा यहाँ आओ, क्या नाम है आपका? अच्छा शिवा, कहाँ रहते हो?
सराय बिलहरी में।
अच्छा बेटा ये साफ सफाई नहीं होता है क्या?
जी सर हम यहाँ नहीं रहते हम बाराबंकी में रहते थे अब परसों आए हैं।
अच्छा घूमने आए हो हैं?
यस।
बदबू का क्या कर रहा है यहाँ?
ये सर बहुत बदबू करता है।
<laughs> वही जी हम भी सोच रहे हैं। खैर तो आप देख सकते हैं कि बदबू बहुत ज़्यादा है। तो ये आप जो ग्राउंड रिपोर्ट है आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से आ, सरकारी धन का दुरुपयोग किया जा रहा है। और आपको हम बता दें कि जो सरकारी धन है वो कैसे बंदरबांट हो रहा है। सबसे पहले इसको समझने की कोशिश करिए कि जो रख रखाव है इसके लिए सरकार तीन हज़ार रुपये प्रति माह दे रही है सामुदायिक शौचालय में। इसके अलावा जो केयर टेकर के तौर पर जो समूह की महिलाएँ तैनात की गई हैं उनको छः हज़ार रुपये प्रति माह दिया जा रहा है। लेकिन जो समूह की महिलाएं हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वो यहाँ पे मिली ही नहीं है और गंदगी का अंबार है। ये तस्वीरें आप देख के एक चीज़ अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ पर कभी भी कोई नहीं आता है और हमारे ख्याल से जो ग्राम पंचायत सचिव हैं पुष्पेंद्र, वो भी नहीं आते हैं, इसीलिए ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं। फिलहाल ऐसी और तमाम ग्राउंड रिपोर्टिंग देखने के लिए बने रहिए मेरे साथ। मैं हूँ आपके साथ में श्रवण चौहान, बाराबंकी।